आप देख रहे हैं सत्य खबर दबाईए ये सब्सक्राइब का बटन और पाईए देश प्रदेश की हर खबर बीजेपी अध्यक्ष अमिच शहा की 15 फरवरी को जीन्द रैली को लेकर विपक्षियों द्वारा लगातार बयानबाजी की जा रही है अब नेता प्रतिपक्ष अभै चोटाला ने अमिच शहा से सीधा सवाल किया है कि वो इस रैली का मकसद बताएं और उसके बाद ही रैली करने के लिए पहुँचे जी हाँ आज बरवाला में उकलाना और बरवाला के इनेलो कारकरताओं के लिए एक समेलन का आयोजन किया गया था इस कारेक्रम में मुख्य वक्ता के तौर पर नेता प्रतिपक्ष अभै चोटाला पहुँचे और इसी कारिक्रम के दौरान अभै चौटाला ने पत्रकारों से बात चीत करते हुए अमिच शाह की इस रैली पर निशाना साधा उन्होंने अमिच शाह पर आरोप लगाते हुए कहा कि अमिच शाह हरियाना का माहोल खराब करने के लिए ये रैली कर रहे हैं अभै चौटाला ने सवाल पूछते हुए कहा कि अमिच शाह पहले जनता के सामने इस रैली का मकसद साफ करें और उसके बाद ही इस रैली में पहुँचें इसके बाद उन्होंने प्ड़देश सरकार पर निशाना साथते हुए कहा कि प्ड़देश सरकार लगातार अप राध्यों को सनरक्षن और सही व्यक्तियों को जेल में डाल रही है जिसके चलते प्ड़देश में क्राइम का ग्राफ लगातार बढ़ता जा रहा है वहीं सम्मिलन में अभय चोटाला ने कारेकरताओं से आवान किया कि S.Y.L. नेहर के मामले को लेकर इनेलोद्वारा साथ मार्च को दिल्ली में राष्ट्रे इस्तर पर जो प्रदर्शन किया जाएगा उसमें बढ़ चड़ कर पहुँचें इस सर्कार को इस बात के लिए चिताया कि आप disproportionately हंजये कर देढ कि जो रविया आपका है उस से है। अर्याना परदेश की लोगों के मन में एक बड़ी सन्टर्भा पैदा होती है कि ये सर्कार जान बुशकर कि हमारे पानी को चालना चाहते है। इसलिए हमने नए सिरे से अल्टिमेटम दिया 23 फरवरी करो या तो 23 फरवरी तक नेर का काम शुरू करो परदेश की जनता को आश्वाशन दिवा स्वस्त करो अगर नहीं करोगे तो साथ मार्च को दिली में लाखों किसानों करे करके जाएंगे और सरकार के किलाप एक बड़ दबाईए ये सब्सक्राइब का बटन और पाईए देश प्रदेश की हर खबर